प्रॉब्लेम है यह आपको देखने के लिए मिलेगा आप टू लिप्टिंग तक मतलब जैसे जैसे आप एक हपते के अंदर 200 ग्राम के आसपास अगर बोडी वेट नहीं कर पाओगे तो उसमें मतलब जैसे 36 डेज हो जाएगा तो 200 ग्राम का स्वाटे जाएगा तो आपको मै मैं एक ही साला दूँगा कि फास्ट जो 7 डेज होता है उसको थोड़ा सा मेहनत करके अच्छी तरह से मैनेजमेंट करके उसको चीक्स को थोड़ा सा फीडिंटे करवाई है और दोस्त आप देख पर है कि मैं एक एक जो बड़ा वाला फीडर है एक एक ब्रोडिंग पर आठ और उसको आप आराम से कर से तो इसमें कोई परिशन है नहीं आएगा बहुत सारे फर्माट्स ऐसा भी सोचता है कि जो जम्बू फीडर है उसको इंस्ट्रल करने से ही बहतर होता है तो दोस्त वह भी बहतर होता है और बड़ा वाला फीडर को अगर साही तरीके से आप इस् फीड में लगा नहीं पा रहे तो थोड़ा सा फीड इंटे कम करेगा छोटा हो जाएगा तो आपको मैं एही से ला दूंगा कि फीड उसको सही तरीके से खिलाईए और दोस्त आप देख पर है कि इधर में फीड देने का काम चल रहा है और मैं आपको एक बार दिखा दू क कि पेपार जो बिछावन किया हुआ था वह अल्रेडी मैं उठा लिया और ग्राउंड लेबल फीड देना ही में बंद कर दिया क्योंकि ग्राउंड लेबल फीड देने से एक ही दिकत है कि गंदा फीड खाने से उसका जो लिभार है डाइजेस्ट है थोड़ा सा खराब हो स सकता है तो मैं ट्राई करता हूँ कि जितना हो से के लिए प्रेस की इनिड नियुक्त करता है यह पानी दरना का में इस तरह मैं करने हुआँ तो झालरा वीड वीडियो अच्छा लगात तो लेक कीजिंद श्यार कीजिंदे जा evolves खार्ण आप समया तुकर उसकों झाल झाल